इस लेक्चर में हम देखेंगे फ़िल्टरिंग डाटा। पिछला लेक्चर था हमारा डाटा सॉर्ट करने पे। सॉर्ट करने पे हमारे पास होम टैब में सॉर्टिंग ऑप्शंस अवेलेबल हैं और मैं ये बताना भूल गया था कि यहाँ पे हमारे पास डेटा के टैब में जाएंगे तो यहाँ पे सॉर्ट एंड फ़िल्टर का यहाँ भी सेक्शन अवेलेबल है, जिसमें क्विकली आप क्लिक करके इसको सॉर्ट कर सकते हैं अपने डाटा को। ए टू ज़ी कर लिया, इसको ए टू ज़ी कर लिया। यहाँ कस्टम सॉर्ट करने के लिए इस पे जाके सेम वही ऑप्शन ओपन हो जाते हैं जो कि होम टैब पे यहाँ पे अवेलेबल है। ठीक है। अच्छा, सॉर्टिंग के बाद अब हमारे पास आता है फ़िल्टर। हमारे पास सॉर्टिंग तो कर लिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि पिछला नीचे वाला डाटा मैं नहीं देखना चाहता। ठीक है, मैं क्या करूँगा कि डाटा सेट में कहीं भी जो भी रेंज है डाटा की उसमें कहीं भी क्लिक करूँगा, या यहाँ पे जाऊँगा और फ़िल्टर पे क्लिक करूँगा, या डाटा टैब में जाके फ़िल्टर पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे मेरे क्विक एक्सेस टूल बार में भी डाटा का ये फ़िल्टर का साइन अवेलेबल है, इस पे भी जाके मैं फ़िल्टर कर सकता हूँ डाटा को। डाटा सिर्फ इसकी शर्त क्या है, जो भी हमारी डाटा की रेंज है उसको सिलेक्ट करना है और उसमें से कहीं भी क्लिक कर देना है और जाके डाटा में फ़िल्टर पे क्लिक किया तो हमारे इसके साथ हर एक हेडिंग के साथ कॉलम हेडर के साथ एक छोटा सा एरो शो हो गया। अब मैं चाहता हूँ फॉर एग्जांपल देखना सिर्फ ये, मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो तीन रीजन्स आ रहे हैं, तीन रीजन्स में हमारी सेल है, सेंट्रल, ईस्ट और वेस्ट में। मैं इसको अनसेलेक्ट करता हूँ और सिर्फ मैं देखना चाहता हूँ सेंट्रल रीजन में क्या सेल है। अब मैंने इस पर ओके किया तो मेरे पास सारे बाकी गायब हो गए और सिर्फ सेंट्रल रीजन की डाटा अवेलेबल है मेरी स्क्रीन पे इस टाइम। और इसके ऊपर छोटा सा फ़िल्टर साइन भी शो हो गया जो कि बाकी कॉलम हेडर्स के साथ नहीं है, जो इस बात को रिप्रेजेंट करता है कि मैंने इस टाइम फ़िल्टर अप्लाई किया हुआ है। ठीक है, अब मैंने पहला फ़िल्टर ये अप्लाई किया है। मैं देखता हूँ इस रीजन में काफ़ी सेल पर्सन है, मुझे नहीं पता लग रहा कि सेल पर्सन की कितनी सेल है। मैं क्या करता हूँ, रिप्रेजेंटेटिव पे जाता हूँ और मैं देखना चाहता हूँ गिल की कितनी सेल है, इस पर क्लिक करता हूँ। इस रीजन में गिल की सेल आ जाती है। याद रखना ये गिल की पूरी सेल नहीं है, सिर्फ इस रीजन की सेल है। फॉर एग्जांपल अभी आप देख रहे हैं चार पांच ऑर्डर शो हो रहे हैं, ये देखें यहाँ पे पांच वैल्यूज़ आ रही हैं। तो मैंने रीजन पे गया, यहाँ पे सिर्फ सेंट्रल शो हो रहा है। अब मैं जब इसको ख़त्म करूँगा, ये देखें फ़िल्टर का साइन ख़त्म हो गया जब मैंने सिलेक्ट ऑल पे किया। अब रीजन पे ख़त्म कर, क्लिक करके सिलेक्ट ऑल सब आ गए। मैंने यहाँ से जाके दोबारा गिल पे गया। अब देखें गिल की चूँकि सेल इसी रीजन में थी, मैं किसी और पे क्लिक करता हूँ।
तो जिस जिस रीजन में इसकी सेल होगी उस उस रीजन में वो सिर्फ इसके मुताबिक फ़िल्टर कर देगा। जो फ़िल्टर हम पहले अप्लाई कर रहे हैं वो लेवल वन फ़िल्टर होगा और उसके अंदर बाकी वैल्यूज शो होंगी। ठीक है, सेंट्रल पे जब मैंने सेलेक्ट कर लिया, फॉर एग्जांपल ईस्ट पे सेलेक्ट कर लिया, सिर्फ ईस्ट के सेल्स पर्सन शो हो रहे हैं, ये आगे शो ही नहीं हो रहा। ठीक है, इसमें से मैं अगर एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये इसने जो दो आइटम सेल किए हैं ये सिर्फ इस सेल पर्सन की सिर्फ इस रीजन में है। तो ये चीज़ याद रखनी है, जैसे सॉर्टिंग में था कि जो हम पहले सॉर्ट सॉर्ट करते हैं लेवल वन सॉर्टिंग होती है, इस तरह फ़िल्टर में जो फ़िल्टर पहले अप्लाई करेंगे वो लेवल वन होगा और बाकी सारा कुछ उसके अंदर सब कैटेगरी में आएगा। ठीक है, और यहाँ पे जाके फ़िल्टर का यहाँ भी ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है। यहाँ अगर ये नहीं करते हमारे पास शॉर्टकट की है कंट्रोल शिफ्ट एल। सिर्फ शर्त क्या है, उस डाटा सेट के अंदर, उस डाटा रेंज के अंदर हमारा एक सेल पे क्लिक होना चाहिए। ठीक है, हमारा जो भी सेल इस टाइम एक्टिव सेल है वो उस डाटा रेंज के अंदर होना चाहिए। कंट्रोल शिफ्ट एल दोबारा करूँगा तो फ़िल्टर ख़त्म हो जाएंगे। ये बहुत अच्छा टूल है, बहुत कॉमनली यूज़ होता है। हर आ, मतलब excel में सबसे कॉमन यूज़ होने वाले टूल्स में से मेरे ख्याल यही है एक। तो इसको भी प्रैक्टिस करें बार बार और कोशिश किया करें शॉर्टकट कीज़ यूज़ करें, इससे आपका टाइम काफ़ी सेव होता है। तो ये था हमारा filter tool. Thank you so much.